मैं आपको वो उन दिनों की याद दिलाना चाहता हूँ जो मैंने उस यूनिवर्सिटी में उस एक यानी in in the garden of Sir Syed Ahmad Khan called Aligarh Muslim University, उसमें तीन साल गुजारे हैं। और जो भी हम लोग रहे स्टूडेंट्स थे, हर फ़िरके के लोग थे, हर मज़हब के लोग थे और हर हिंदुस्तान के हर कोने से लोग तो थे ही, लेकिन विदेशों के लोग भी वहाँ हमारे साथ पढ़ते थे। मैंने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को चुना। SIR SYED AHMAD KHAN साहब की जो जो कोशिश रही है, इनकी एफर्ट्स है, जिस तरह से इस यूनिवर्सिटी की बुनियाद रखी गई। ये कमाल है कि एक शख्स जाता है, लोगों को इकट्ठे करता है, सात आठ दस लोग इकट्ठे होते हैं, एक स्कूल बनता है और वो स्कूल चलते चलते एक दिन यूनिवर्सिटी की शक्ल अख्तियार कर देता है। यूनिवर्सिटी नहीं, अब माना जाए कि हिंदुस्तान में आ, मैं कहता हूँ जो टॉप यूनिवर्सिटीज़ हैं या दुनिया के अंदर, मैं तो लंदन यूनिवर्सिटी में पढ़ा, मैं कायरो यूनिवर्सिटी में पढ़ा, मैं अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से मेरी शुरुआत हुई, लेकिन अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के मुकाबले में मैं कहना चाहता हूँ कि विश्व में कोई भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन नहीं है यहाँ प्यार मोहब्बत का सैलाब चलता हो। और यहाँ हम लोग पढ़े हैं। यहाँ कई चीज़ें जब हम लोग गए यूनिवर्सिटी में, कई लोगों ने कहा, और ख़ासकर एक तबका तो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के ख़िलाफ़ ही रहा है। वो कल भी था, वो आज भी है। अब कब बदलेंगे ये मुझे मालूम नहीं, लेकिन ये कहना चाहता हूँ कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी जो है, जो टैगोर ने कहा था कि इंडिया is is orchard, of all flowers. तो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी एक वो बगीचा है, वो आर्चर्ड है जिसमें हर रंग का फूल मिलेगा आपको, हर मज़हब हर जाति के स्टूडेंट्स मिलेंगे। और जो नेशनलिज्म का मुद्दा, भाईचारा, सेकुलरिज्म की मिसाल जो मेरे दिल और दिमाग में बैठी है वो हमेशा रहेगी। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी मैं हमेशा समझा हूँ कि it is my alma mater, it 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 was heavenly place for me and it shall continue to be a great message that I received from the university is love for all. 150 मुल्कों का दौरा किया मोटरसाइकिल पे, पाँच वर्ष घूमता रहा। और अरब मुल्कों में, अरब कंट्रीज़ में जब भी मैं जाता था, मैं कहता कहाँ से हो, मैंने कहा जी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। तो everybody said sir Syed Ahmad Khan, यानी हर आदमी यहाँ sir syed ahmad khan जितने अरब मुल्कों में उनका नाम है, पर्शिया में नाम है, शायद हमारे मुल्क में मैंने इतनी यानी इतनी एक्साइटिंगली नहीं सुना, लेकिन ये उनकी यूनिवर्सिटी की तालीम थी sir syed ahmad khan की, जिस मैं कहता हूँ जो मेरे लिए एक ज़िंदगी में यानी एक विक्ट्री पॉइंट।